नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, ऊर्जा संरक्षण नियम। कक्षा 11 में जो एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक उसमें सिक्स चैप्टर कार्य ऊर्जा एवं शक्ति का हमने एक टॉपिक लिया है आज, ऊर्जा संरक्षण नियम। इस वीडियो में आप देखेंगे कि ऊर्जा संरक्षण नियम होता क्या है और कुछ उपकरणों में हम ऊर्जा संरक्षण नियम की अनुपालना भी देखने वाले हैं दोस्तों। इससे हमने पहले यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण नियम पढ़ा था। यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण नियम में आपको फिर से याद दिलाता हूं दोस्तों, यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण नियम है क्या कि संरक्षी बलों के अधीन किसी निकाय की जो यांत्रिक ऊर्जा रहती है वो संरक्षित रहती है। वहां पर एक वर्ड आ जाता है संरक्षी बल। ये संरक्षी बलों के अधीन ही यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण नियम लागू होता है। अर्थात संरक्षी बलों के अधीन किसी निकाय की गतिज ऊर्जा तथा स्थितिज ऊर्जा नियत रहती है, कांस्टेंट बनी रहती है। यहां पर आज देखेंगे आप कि ऊर्जा संरक्षण नियम क्या है, ऊर्जा संरक्षण नियम किसे कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, किसी भी जो विलगित निकाय है उसकी कुल ऊर्जा नियत रहती है। किसी घटना से पूर्व की ऊर्जा, किसी घटना के बाद की ऊर्जा नियत बनी रहती है। हम ये भी कह सकते हैं ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुसार कि ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है, इसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। दोस्तों हम ये कह सकते हैं किसी घटना के पूर्व की ऊर्जा तथा उस घटना के बाद की जो ऊर्जा है वो बराबर रहती है, इक्वल रहती है, नियत बनी रहती है। ऊष्मागतिकी के अंतर्गत हम जो ऊष्मागतिकी का पहला नियम है वो हमें ये बताता है कि जो ब्रह्मांड है उसकी कुल जो ऊर्जा है वो नियत रहती है। इसका मतलब है कि जो सारा ब्रह्मांड को यदि हम एक विलगित निकाय मान लें तो इसकी जो ऊर्जा अभी है उतनी ही रहेगी, वो कांस्टेंट बनी हुई है। दोस्तों तो हम ऊर्जा संरक्षण नियम को किस प्रकार से कह सकते हैं, किस प्रकार से बता सकते हैं, वो देखिए। इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है, न तो उत्पन्न किया जा सकता है, न ही नष्ट किया जा सकता है, इसे एक रूप से दूसरे रूप में, एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। जो ऊर्जा है can not be created, can not be destroyed, एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप ने देख लिया है कि ऊर्जा संरक्षण नियम क्या है, कि ऊर्जा को हम न तो उत्पन्न कर सकते हैं न ही नष्ट कर सकते हैं, वो एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट जरूर हो सकती है। हम ये भी कह सकते हैं कि किसी विलगित निकाय की किसी घटना से पूर्व और घटना के बाद की जो ऊर्जा है वो नियत रहती है। तो या हम देखिए दोस्तों क्या कह सकते हैं कि किसी विलगित निकाय की, विलगित का मतलब है कि अन्य निकायों से उसका कोई आदान प्रदान, ऊर्जा का आदान प्रदान नहीं होता, तो किसी विलगित निकाय सिस्टम तंत्र की किसी घटना से पूर्व की ऊर्जा, किसी घटना से पूर्व की ऊर्जा, कोई घटना है उससे पूर्व की ऊर्जा तथा घटना के बाद की ऊर्जा बराबर होती है, बराबर होती है। अर्थात जो ऊर्जा है वो किसी घटना से परिवर्तित नहीं होती, घटना के पहले और घटना के बाद की जो energy है वो नियत बनी रहती है दोस्तों। तो यह है ऊर्जा संरक्षण नियम। हम कुछ एग्जाम्पल्स के जरिए इस ऊर्जा संरक्षण नियम को समझ सकते हैं। दोस्तों जो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम है वो हमें ये बताता है कि ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा नियत रहती है। ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से, ऊष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है वो हमें क्या बताता है कि ब्रह्मांड है उसको ही यदि हम कोई एक निकाय कंसीडर कर लें तो ब्रह्मांड की जो कुल ऊर्जा है वो नियत बनी रहती है, कांस्टेंट रहती है। तो ब्रह्मांड की, ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा नियत रहती है, कुल जो ऊर्जा है वो नियत रहती है, कांस्टेंट बनी रहती है दोस्तों। तो ये जो ब्रह्मांड है उसकी जो टोटल energy है वो कांस्टेंट है, नियत है।
स्थिर है दोस्तों। तो यहाँ पर ये था ऊर्जा संरक्षण नियम। हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे और उन एग्जाम्पल्स के जरिए समझेंगे कि ऊर्जा है वो संरक्षित उनमें किस प्रकार से रहती है। दोस्तों किसी घटना में किसी उपकरण के द्वारा ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में बदला जरूर जा सकता है, बट जो ऊर्जा है वो कांस्टेंट बनी रहती है, स्थिर रहती है। दोस्तों हम यहाँ पर कुछ ऊर्जाओं के रूप आपको बता रहे हैं और उन्हीं रूपों के आधार पर कुछ उपकरण आपको बताएंगे जो एक रूप से ऊर्जा को दूसरे रूप में कन्वर्ट करते हैं। जैसे हमने कुछ ऊर्जाएं पहले पढ़ ली हैं। ऊर्जा के विभिन्न रूपों में आप देखेंगे ऊर्जा के विभिन्न रूप, और विभिन्न रूपों में देखिए दोस्तों हमने प्रकाश ऊर्जा जो दृष्टि संवेदना उत्पन्न करती है उसको हम प्रकाश ऊर्जा कहते हैं। ध्वनि ऊर्जा जो कानों में श्रव्य संवेदना उत्पन्न करता है, जिसकी वजह से सुनाई देता है वो ध्वनि ऊर्जा, जिसकी वजह से दिखाई देता है वो है प्रकाश ऊर्जा। रासायनिक अभिक्रियाओं में से जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसको हम रासायनिक ऊर्जा कहते हैं। सौर ऊर्जा क्या है? सूर्य एवं तारों से उत्पन्न जो energy होती है उसको हम सौर ऊर्जा कहते हैं। उसके साथ में देखिए ऊर्जा के कुछ अन्य रूपों में हम बात करें, नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा, नाभिक के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं न्यूट्रॉन प्रोटॉन, उनके मध्य लगने वाले बलों के कारण से उनमें नाभिक में जो energy संचित होती है उसको हम नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। और नाभिकीय ऊर्जा दोस्तों वैसे दो प्रकार की होती है, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन। नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन। देखिए नाभिकीय विखंडन में क्या होता है, नाभिकीय विखंडन के अंदर दो, एक बड़ा भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है, तो उस घटना को हम नाभिकीय विखंडन कहते हैं। और इस नाभिकीय विखंडन की घटना में अत्यंत ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है और उस ऊर्जा को ही हम नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। दोस्तों नाभिकीय संलयन में दो हल्के नाभिक, दो छोटे नाभिक आपस में मिलकर एक बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं, जिसको हम नाभिकीय संलयन कहते हैं। दोस्तों तो ये है एक नाभिकीय ऊर्जा। और इसके अलावा कुछ अन्य ऊर्जाओं में हमने देख लिया है, जैसे यांत्रिक ऊर्जा कि किसी वस्तु की स्थिति या गति के कारण उसमें संचित जो energy होती है उसको हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। कि एक निकाय है, सिस्टम है, उसकी स्थिति या गति की वजह से जो energy संचित होती है उसको हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। यांत्रिक ऊर्जा दो प्रकार की ऊर्जाओं से मिलकर बनी होती है, जिसको हम गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। दोस्तों अब मैं कुछ ऐसे उपकरणों को आपके सामने बताने वाला हूं जो ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैं एक मैं यहाँ पर ले रहा हूँ उपकरण और यहाँ पर हम बताएंगे ऊर्जा का रूपांतरण। ऊर्जा का रूपांतरण, वो ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट करते हैं, तो कौन सी ऊर्जा को कौन से रूप में कन्वर्ट करते हैं दोस्तों, वो यहाँ पर हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जनित्र, विद्युत जनित्र। देखिए दोस्तों, जनित्र है जिसको हम जनरेटर कहते हैं, ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करता है। तो ये जनित्र के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा से हम विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं। यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है। फिर हम बात करते हैं मोटर। मोटर इसकी ठीक अपोजिट होती है दोस्तों, वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करती है। विद्युत ऊर्जा को किसमें बदलने का कार्य करती है? यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का कार्य करती है। हालांकि इनके अंदर ऊर्जा संरक्षित रहती है, कुल ऊर्जा नियत बनी रहती है। ये जो उपकरण है वो ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट करने का कार्य करते हैं, कुल ऊर्जा नियत बनी रहेगी दोस्तों। फिर हम बात करते हैं अगले उपकरण की, जैसे लाउड स्पीकर होता है। तो जो लाउड स्पीकर होता है दोस्तों, वो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करता है। फिर हम बात करते हैं फोटोसेल। फोटोसेल फोटोसेल जो प्रकाश है उसको विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करता है। प्रकाश या हम कह सकते हैं सौर ऊर्जा, तो ये सौर ऊर्जा को कन्वर्ट करता है विद्युत ऊर्जा में। सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करता है दोस्तों। फिर हम बात करते हैं हीटर की। देखिए दोस्तों, जो हीटर होता है वो विद्युत ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, या हम कह सकते हैं सिर्फ उष्मा में कन्वर्ट करता है दोस्तों। तो अलग-अलग उपकरण है वो ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट करते हैं, भिन्न प्रकार से करते हैं। तो हीटर है वो विद्युत ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा में रूपांतरित करने का कार्य करता है। यदि हम बात करें बल्ब की, तो जो बल्ब होता है वो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश में कन्वर्ट करने का काम करता है, प्रकाशीय ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करेगा दोस्तों।
देखिए यहाँ पर ये हमने मोटा मोटा ये बताया है कि ये प्रकाश ऊर्जा में या उष्मीय ऊर्जा में ही कन्वर्ट करता है। और वैसे हम जानते हैं कि जब हीटर को अंधेरे में जलाया जाता है तो उष्मा के साथ में उसमें से थोड़ा सा प्रकाश भी उत्सर्जित होता है। इसका मतलब विद्युत ऊर्जा वो उष्मीय ऊर्जा में तो कन्वर्ट होती है, लेकिन उसका कुछ भाग प्रकाश के रूप में भी कन्वर्ट हो जाता है। ठीक उसी प्रकार से जो बल्ब होता है वो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, बट हम जानते हैं कि जो बल्ब है उसको यदि हम अच्छे से देखें समझें तो वो जो बल्ब है वो गर्म हो जाता है। इसका मतलब है कि ऊर्जा का कुछ हिस्सा है वो उष्मीय ऊर्जा के रूप में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो ऐसे हमारे पास में जितने भी विद्युत उपकरण होते हैं, जैसे पंखा होता है, तो जो पंखा है दोस्तों वो क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को पवन ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। और जैसे हम पवन चक्की की बात करें तो वो यांत्रिक ऊर्जा को, जैसे पवन होती है तो वो यांत्रिक ऊर्जा है और यांत्रिक ऊर्जा से वो घूमना प्रारंभ करता है और उससे हम विद्युत ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। तो और जैसे हम बात करें कोयला, जो कोयला है दोस्तों, कोयले को जब जलाया जाता है तो उसमें रासायनिक ऊर्जा होती है और रासायनिक ऊर्जा को वो कन्वर्ट कर देता है विद्युत ऊर्जा में या उसमें ऊर्जा में कन्वर्ट कर सकता है। वो पहले वो जो कोयला है जब जलता है तो वो जो ऊर्जा है वो उसमें ऊर्जा में कन्वर्ट होती है, उस उसमें ऊर्जा से भी हम विद्युत ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। तो जो नाभिकीय भट्टी होती है दोस्तों, उसमें भी जो energy होती है वो नाभिकीय ऊर्जा होती है और नाभिकीय ऊर्जा से हम विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों के सामने और रख रहा हूँ। जो नाभिकीय भट्टी होती है, परमाणु भट्टी होती है, उसमें नाभिकीय ऊर्जा है वो किसमें कन्वर्ट होती है दोस्तों? नाभिकीय ऊर्जा से हम विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं, विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है। और जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है उसमें अब मैं आपको थोड़ा सा इस तरीके से ही बता देता हूँ। ये टेबल मैंने कुछ एग्जाम्पल्स बता दिए हैं कि जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं पेड़ पौधे, तो उसमें जो पेड़ पौधे हैं वो सूर्य का प्रकाश ग्रहण करते हैं और वो उस प्रकाश को प्राप्त करके जो ऊर्जा है वो रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। तो प्रत्येक जो उपकरण है या जो ऊर्जा है वो एक रूप से दूसरे रूप में कन्वर्ट हो सकती है, हालांकि ऊर्जा की कोई क्षति नहीं होती। ऐसा कोई उपकरण नहीं है जो स्वयं कोई ऊर्जा क्रिएट करता हो, स्वयं कोई ऊर्जा उत्पन्न नहीं करता, बट ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में आराम से बदला जा सकता है दोस्तों। तो ये था दोस्तों ऊर्जा संरक्षण नियम, और हमने इस वीडियो में देखे ऊर्जा संरक्षण नियम के साथ में कुछ ऐसे उपकरण जिनकी सहायता से हम ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।